हेलो Everyone, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NTA UGC NET exam के बारे में और NTA UGC NET JRF exam के बारे में। इन दोनों ही एग्ज़ाम में क्या डिफरेंस है, अगर आप इन दोनों में से किसी एक एग्ज़ाम को क्लियर करते हो या दोनों ही एग्ज़ाम को क्रैक करते हो तो आगे करियर में आपको क्या ऑप्शन मिलेंगे, वो सब चीज़ें हम इस वीडियो में कवर अप करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले हम बात करते हैं NTA UGC NET exam या NTA UGC NET JRF exam है क्या। देखिए दोस्तों, 2018 तक ये जो एग्ज़ाम है CBSE conduct करवाता था। UGC इस एग्ज़ाम की जो सारी देख रेख होती है, जो क्वालिफाइड कैंडिडेट होते हैं उनको जो सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना वो सब होता है। लेकिन 2018 के बाद इस एग्ज़ाम को जो गवर्नमेंट की एजेंसी है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जो देश में और भी जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होते हैं लाइक JEE entrance exam या फिर नीट एग्ज़ाम या फिर डुएट एग्ज़ाम या फिर JNU exam, तो NTA जो है उसने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली 2019 में UGC net को कंडक्ट करवाने की। अब हम बात करते हैं UGC net या UGC NET JRF exam क्या होता है। देखिए, अगर आप इंडियन यूनिवर्सिटीज़ में एज अ असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब लेना चाहते हो तो आपको UGC NET exam crack करना पड़ता है। वहीं अगर आप इंडिया में किसी भी यूनिवर्सिटी से MPhil या PhD यानी कि अपने रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट में जो आगे का रिसर्च वर्क है वो करना चाहते हो तो उसके लिए आपको UGC NET JRF का एग्ज़ाम क्रैक करना पड़ता है। यहाँ पे हम बात करते हैं दोस्तों इन दोनों ही जो एग्ज़ाम है उसकी Eligibility क्राइटेरिया की। इसमें आपको मास्टर्स की रिक्वायरमेंट होती है विद 55% और रिजर्व कैटेगरी वाले जो कैंडिडेट हैं OBC, SC, ST वगैरह, इनके लिए 50%। तो अगर आपने मास्टर्स किया हुआ है विद 55 और 50% फॉर रिजर्व कैंडिडेट्स तो आप इस एग्ज़ाम में अपेयर होने के लिए एलिजिबल होते हो। अगर आप अपनी मास्टर डिग्री के फाइनल ईयर में हो, लाइक सपोज करिए आपने 2021 में मास्टर्स कोर्स में एडमिशन लिया और 2023 तक आपकी डिग्री कंप्लीट होगी, लेकिन 2022 में अगर आपने फर्स्ट ईयर कंप्लीट कर लिया, जो कि ऑफ कोर्स करोगे, उसके बाद ही आप एलिजिबल हो जाते हो इस एग्ज़ाम में अपेयर होने के लिए। और जब भी आप ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हो उसके 2 साल के अंदर अंदर आपको अपनी रिस्पेक्टिव मास्टर डिग्री कंप्लीट करनी होती है विद रिलेवेंट परसेंटेज, यानी कि 55 या फिर जो भी रिजर्व कैटेगरी का परसेंटेज क्राइटेरिया है 50, उस क्राइटेरिया के साथ। यहाँ पे हम बात करते हैं UGC NET और UGC NET JRF जो होता है, इसका जो Exam pattern होता है वो कैसा होता है। देखिए, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और समझा देता हूँ कि जब आप इसका फॉर्म अप्लाई करते हो तो आपसे पूछा जाता है कि क्या आप सिर्फ UGC NET के लिए अप्लाई करोगे या फिर UGC NET JRF दोनों के लिए अप्लाई करोगे। अगर आप इंटरेस्टेड हो सिर्फ और सिर्फ एज अ असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब के लिए इंडियन यूनिवर्सिटीज़ में, तो आप ओनली UGC NET के लिए अप्लाई करोगे। बट अगर आप इंटरेस्टेड हो अपने रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट में, सपोज करिए आपने मास्टर्स करिए पॉलिटिकल साइंस से या इकोनॉमिक्स से या फिर किसी और सब्जेक्ट से आपने मास्टर्स करी है, तो उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में आप MPhil या PhD करना चाहते हो तो आपको UGC NET plus JRF के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। तो फॉर्म अप्लाई करते वक्त आपको ये डिसाइड करना पड़ता है कि आपको या तो UGC NET qualify करना है या तो बोथ एग्जाम क्वालिफाई करना है, UGC NET plus JRF। तो मेनली ज़्यादातर बच्चे दोनों ही एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करते हैं। अब इसमें एक चीज़ होती है, सपोज़ करिए आपने UGC NET के लिए अप्लाई किया हुआ है बस, उसके बाद जब रिजल्ट आया दोनों की जो कट ऑफ निकली, सपोज़ करिए आपने UGC NET के लिए अप्लाई किया था, आपके मार्क्स आए हैं उसमें 58 और जो कट ऑफ निकली उस कट ऑफ में आपने दोनों का क्राइटेरिया मैच कर दिया, UGC NET का भी और UGC NET JRF का भी। लेकिन चूंकि आपने फॉर्म अप्लाई करते वक्त सिर्फ UGC NET के लिए अप्लाई किया है तो आप एलिजिबल हो गए UGC NET award के लिए, यानी कि असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब के लिए। <clears throat> वहीं दोस्तों अगर आपने दोनों ही UGC NET plus JRF दोनों के लिए ही अप्लाई किया है और जब आप कट ऑफ I आपने दोनों की कट ऑफ मैच कर ली तो आप दोनों ही पोस्ट के लिए यानी कि दोनों ही अवार्ड के लिए एलिजिबल हो गए। और एक और चीज़ इसमें है, सपोज करिए आपके मार्क्स आए 62 और जो कट ऑफ I वो UGC NET की 60 है और UGC NET JRF की 64 है और आपने अप्लाई दोनों के लिए किया हुआ था, तो आप जो है एक कोर्स के लिए एलिजिबल हो जाते हो UGC NET के लिए, UGC NET JRF के लिए आप नहीं होते हो because उसकी कट ऑफ ज़्यादा गई है। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपने UGC NET JRF दोनों के लिए अप्लाई किया है आपको दोनों की कट ऑफ मैच करनी है। अगर आपने एक ही कट ऑफ मैच कर दी तो उस पर्टिकुलर जो आपने कट ऑफ मैच करी है UGC NET की, उसकी डिग्री आपको मिल जाएगी। UGC NET JRF जो होता है दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आप अपने रिस्पेक्टिव फील्ड में रिसर्च वर्क करना चाहते हो उसके लिए होता है। UGC NET को JRF करने के 3 साल के अंदर अंदर आपको जो भी सारा क्राइटेरिया होता है UGC का वो फुलफिल करना होता है, किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना होता है और आपको गवर्नमेंट के थ्रू स्टाइपेंड दी जाती है अप्रॉक्स 35,000 तक की, सो that आप अपना जो <clears throat> PhD या फिर MPhil work है वो कंप्लीट कर सको। तो ये फ़ायदा होता है UGC NET JRF को क्वालिफाई करने का। जो भी कैंडिडेट इस UGC NET JRF को क्वालिफाई करते हैं तो इन फ्यूचर में उनको गवर्नमेंट द्वारा JRF, government द्वारा फेलोशिप वगैरह, स्टाइपेंड वगैरह दी जाती है अपने रिस्पेक्टिव कोर्स जो है MPhil या PhD अपना रिस्पेक्टिव रिसर्च वर्क को कंप्लीट करने के लिए। वहीं अगर आपने सिर्फ UGC NET का एग्ज़ाम क्लियर किया है तो आपको फिर जो भी यूनिवर्सिटीज़ में वैकेंसीज निकलती हैं असिस्टेंट प्रोफेसर की, उन यूनिवर्सिटीज़ का जो भी रिक्रूटमेंट प्रोसीजर होता है वो कंप्लीट करना पड़ता है। यहाँ पर एक और है UGC NET JRF जब आप क्वालिफाई कर लेते हो तो आपने देखा होगा कि बहुत सी यूनिवर्सिटी जो MPhil या PhD का फॉर्म निकालती हैं उसमें जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो लोग मेंशन करते हैं वो ये बोलते हैं कि आपका UGC NET JRF अगर क्वालिफाई है तो आप एलिजिबल हो इंटरव्यू के बेस पर। वहाँ पर आपको सिर्फ इंटरव्यू देना पड़ता है अगर आप MPhil PhD में अप्लाई करना चाहते हो किसी भी इंडियन यूनिवर्सिटी में।
तो ये सारे जो है करियर के आगे ऑप्शन होते हैं UGC net को और UGC NET JRF को क्लियर करने के बाद। अब यहाँ पे हमारी बारी आती है इसकी Age limit की। देखिए, असिस्टेंट प्रोफेसर यानी कि जब आप UGC net के लिए सिर्फ अप्लाई कर रहे हो तो इसके लिए कोई भी Age limit नहीं रखी गई है। वहीं अगर आप UGC NET JRF के लिए अप्लाई कर रहे हो तो इसमें जो है आपकी जो मैक्सिमम एज है 31 ईयर से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए। जिस भी दिन, जिस भी मंथ में आप अप्लाई कर रहे हो उस मंथ के फर्स्ट डे में, लाइक सपोज करिए आपका मार्च में एग्ज़ाम है तो मार्च 1 तक आपकी जो मैक्सिमम एज है वो 31 से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए अगर आप UGC NET JRF के लिए अप्लाई कर रहे हो। और इसमें 5 साल तक का रिलैक्सेशन है रिजर्व कैंडिडेट के लिए। वहीं जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आप सिर्फ UGC NET यानी कि असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अप्लाई कर रहे हो तो इसमें कोई भी मैक्सिमम Age limit का कोई भी इसमें क्राइटेरिया नहीं रखा गया है। अब हम बात करते हैं इसके Exam pattern के बारे में। देखिए, एग्ज़ाम जो होता है इसमें दो पेपर होते हैं, पेपर 1 और पेपर 2। अब यहाँ पर एक और चीज़ आपको समझनी है, आप चाहे UGC NET के लिए अप्लाई कर रहे हो या UGC NET JRF दोनों के लिए अप्लाई कर रहे हो, एग्ज़ाम एक ही होता है, कॉमन एग्ज़ाम होता है। यानी कि अगर कैंडिडेट सिर्फ UGC NET के लिए उसने अप्लाई किया है और दूसरा कैंडिडेट ने UGC NET JRF दोनों के लिए अप्लाई किया है, तो इन दोनों ही कैंडिडेट का जो पेपर होगा वो सेम होगा, पेपर एक कॉमन होगा उसका, ठीक है। अब ऐसा हो सकता है कि दोनों का सब्जेक्ट दूसरा हो तो पेपर 2 में थोड़ा डिफरेंस रहेगा, बट पेपर उनको एक ही देना है, कॉमन पेपर देना है। एग्जाम पेपर की अगर मैं बात करूं तो दो पेपर होते हैं। पेपर 1 में 50 क्वेश्चन होते हैं 100 मार्क्स के, पेपर 2 में 100 क्वेश्चन होते हैं 200 मार्क्स के। पेपर 1 जो होता है आपका वो teaching aptitude, general awareness, divergent thinking, regional ability और इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन वगैरह, ये सब जो स्किल्स होती हैं कैंडिडेट की, इसको चेक करने के लिए पेपर 1 कंडक्ट करवाया जाता है। वहीं पेपर 2 जो होता है वो आपके सब्जेक्ट स्पेसिफिक से रिलेटेड होता है। जैसे सपोज करिए आप इकोनॉमिक्स में करना चाहते हो तो पेपर 2 जो होगा उसमें सारे क्वेश्चंस आपसे इकोनॉमिक्स से रिलेटेड पूछे जाएंगे, या फिर अगर आपका एमकॉम है तो कॉमर्स से रिलेटेड पूछे जाएंगे, या फिर आपका MA political science है तो पॉलिटिकल साइंस से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। दोस्तों एग्ज़ाम जो होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया, NTA conduct करवाता है और साल में इसका जो एग्ज़ाम है 2 बार होता है, यानी कि एक बार जुलाई में, एक बार दिसंबर में। वो बात और है कि इस वक्त पेंडेमिक की वजह से एग्ज़ाम का सारा शेड्यूल बिगड़ा हुआ है, बट नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में ये जो एग्ज़ाम होता है साल में 2 बार कंडक्ट करवाया जाता है, ठीक है। अच्छा, Exam pattern की हम बात कर रहे थे कि पेपर 1 में आपके 50 क्वेश्चन 100 मार्क्स के, पेपर 2 में 100 क्वेश्चन 200 मार्क्स के, यानी कि टोटल आपका 150 क्वेश्चन हो गए 300 मार्क्स के। इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, तो अगर आप इसकी प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप एग्ज़ाम टाइम में जितने भी क्वेश्चंस आपको अच्छे से आते हैं या नहीं भी आते तो अटेम्प्ट करके आइए, because इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। एग्ज़ाम आपका ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड मोड में होता है, देश के अलग अलग स्टेट्स में इसका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाता है।
इस एग्ज़ाम की जो एप्लीकेशन फ़ीस होती है अप्रॉक्स 1000 रुपीज़ होती है जनरल और EWS के लिए, और OBC के लिए 500 रुपये होती है, और अदर रिजर्व कैंडिडेट के लिए 250 रुपये की इसकी ऑनलाइन फ़ीस होती है। तो ये सब दोस्तों इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी UGC net और UGC NET JRF के बारे में। आप कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और इस टाइप की अगर आपको और फ्यूचर में वीडियोस चाहिए तो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों अभी के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you.